हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को priya'r kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज देखिए हमने बनाया है ये सांभर। ये सांभर जो है सभी को पता होगा, एक साउथ इंडियन डिश है। साउथ इंडियन डिश में इडली, बड़ा, चाहे डोसा, चाहे उपमा के साथ जो है सांभर लिया जाता है। तो ये सांभर जो है बहुत टेस्टी बनता है, चाहे तो आप चावल के साथ भी इसको ले सकते हैं। सांभर जो है थोड़ा सा खट्टा खट्टा लगता है। और इसको देखिए हमने एकदम सिंपल तरीके से बनाया है, एकदम गाढ़ा गाढ़ा जो है सांभर बन के रेडी है। इसका कलर कितना बढ़िया है, तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमने अरहर दाल, मतलब जो तूर दाल होता है, अरहर दाल भी बोला जाता है, तूर दाल भी बोला जाता है, उसको नमक हल्दी दे के हमने जो है बॉयल करके रखा है। और यहाँ पे कुछ सब्जी हमने काट करके रखा है, भिंडी, पम्पकिन और जो सोजना और प्याज, बैंगन, ये सबको हमने थोड़ा बड़ा बड़ा पीसेस में कट किया है। और इधर देखिए तड़का देने के लिए चार पांच लहसुन का कलिया को हमने छोटा छोटा टुकड़ा में काट लिया है। हरी मिर्च है, कड़ी पत्ता, सांभर मसाला और जो है सरसों और सूखी लाल मिर्च तड़का देने के लिए। और इधर हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है, तो कढ़ाई जो है ऑलरेडी गर्म हो गया था, तो इसमें हम देंगे एक चम्मच तेल। तो सरसों का तेल दे रही हूँ, आप चाहे तो रिफाइन भी दे सकते हैं। फिर उसमें सूखी लाल मिर्च को काट के दे दिए थे। फिर उसके बाद उसमें हींग दिए, एक पिंच हींग है। फिर सरसों, कड़ी पत्ता, ये सबको एक ही साथ में देखिए, ये सब तो जो अब थोड़ा सा फ्राई हो गया था। तो फिर उसके बाद लहसुन और हरी मिर्च एक ही साथ में दे दिए हैं, तो इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसमें जो है अभी सब्जी को डाल देंगे। तो सब सब्जी इसमें डाल दिए हैं और सब्जी को जो है ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, थोड़ा सा हल्का जैसे इसका कच्चापन निकल जाए इतना इसको फ्राई कर लेंगे। तो चलिए, तो देखिए इधर फ्राई हो गया है। तो इसमें अभी दे रही हूँ एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर। इसमें जो है ऐसे नॉर्मल मिर्च पाउडर नहीं दे रही हूँ क्योंकि हरी मिर्च का इस्तेमाल किए हैं, तो हमने कश्मीरी मिर्च पाउडर दिए हैं और दिए हैं सांभर मसाला। दे के इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। मसाला जब थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा इसमें दाल को हम डाल देंगे। तो अभी देखिए दाल डाल दिया है, तो दाल जो है थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा है, तो कुकर को धो के हम इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे ताकि जो है मतलब ये थोड़ा सा पतला हो जाए, इतना गाढ़ा नहीं रखना है। तो चलिए हमने पानी डाल दिया है। अभी जो इसमें स्वाद अनुसार नमक दे देंगे, क्योंकि एक चम्मच नमक दे के जो है हमने दाल को बॉईल किया था, तो इसको जो है स्वाद अनुसार नमक दे देंगे। दे के इसको ढक्कन लगा के जो है बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे ताकि सब्जी जो है थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए।
इधर देखिए सब्जी सांभर हमारा जो है सब्जी बॉयल हो रहा है। तो ये जो है मेरे पास इमली का पल्प है, तो ऐसे ही मेरे पास था। तो आपके पास अगर नॉर्मल जो इमली होता है उसको होगा, वो होगा तो उसको पानी में थोड़ा सा भिगो दीजिए। फिर उसके बाद जो है उसका पानी को निचोड़ के जो है इसमें दीजिए, मतलब खट्टापन आने के लिए। तो मेरे पास यही वाला था तो मैंने इसी को दिया है। तो एक चम्मच दे रही हूँ, ये बहुत ही खट्टा है। तो देखिए इधर सांभर जो है बन गया है, सब्जी अगर सॉफ्ट हो गया चेक कर लेते हैं, तो सब्जी जो है सॉफ्ट हो गया है। तो अभी इसमें क्या करेंगे, वो जो इमली का पल्प है उसको डाल देंगे।
इमली का पल्प मतलब आपके पास जैसा भी है वही डालिए खट्टापन आने के लिए, क्योंकि साउथ इंडियन डिश जो है थोड़ा सा खट्टा होता है तो इसीलिए। तो देखिए हमारा सांभर जो है बन के रेडी हो गया, एकदम इजी है बनाना। आप लोग बना के एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, ट्राई करके कमेंट करना ना भूलिए। तो इस जो है बन गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। तो चलिए निकाल लेते हैं इसको। तो ये रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, चाहे इडली हो, चाहे डोसा हो, चाहे बड़ा हो, उसी के साथ ये सांभर बहुत टेस्टी लगता है। देखिए कितना गाढ़ा गाढ़ा सांभर बन के जो है रेडी हुआ है। तो चलिए ये वीडियो आप लोगों को थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।